सभी दोस्तों को जय हिंद, welcome to my new vlog. तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बात करते हैं CRPF HCM की आंसर की के बारे में। और दोस्तों काफ़ी आपके जो कमेंट आ रखे उनका दोस्तों एनालिसिस करके तो मैं वीडियो लेके आता ही हूँ, तो इस वीडियो में आपकी उसकी भी जानकारी मिलेगी और फाइनल रिजल्ट के ऊपर भी दोस्तों बात करेंगे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। सबसे पहले दोस्तों आपका एक कमेंट लेना चाहूँगा जो बार बार रिपीट हो रहा था और उसको लेकर दोस्तों मैं आपको काफ़ी ब्रीफ करना चाहता हूँ, क्योंकि आप मुझसे पूछ रहे थे सर जो मटीरियल है हमारे पास टाइपिंग का वो हमको प्रोवाइड करा दीजिए पीडीएफ फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में, हमको मटीरियल मिल जाए कि किस तरीके का टाइपिंग आएगी। तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि ये जो एग्ज़ाम हो रहा है CRPF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL का, दोस्तों ये चार पाँच साल के बाद ही ऑलमोस्ट एग्ज़ाम हो रहा है और इससे पहले का प्रोसीजर जो था वो काफ़ी चेंज था और अभी का प्रोसीजर काफ़ी चेंज हो चुका है। क्योंकि दोस्तों जैसा आपने देखा होगा कि टाइपिंग का मैटर से पहले जो आपका सीबीटी हुआ है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है। नेगेटिव मार्किंग अभी इस समय इंक्लूड हो चुकी है। पेपर का लेवल आपने देखा होगा कहाँ पहुँच चुका है। इससे पहले जो हमारा एचसीएम का एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों उसका लेवल काफ़ी कम था, ऑलमोस्ट बहुत ही अच्छे जो लेवल हम कह सकते हैं एचसीएम के अकॉर्डिंग दोस्तों नहीं लिया गया था। लेकिन अभी आपका आपने एग्ज़ाम देके देखा अपना कितना टफ आपका एग्ज़ाम आ रहा है। तो दोस्तों ऐसा लग ही नहीं रहा है कि CRPF HCM की पोस्ट पे ये एग्ज़ाम लिया जा रहा है, ऐसा लग रहा है कोई गेस्टेड पोस्ट के लिए दोस्तों ये एग्ज़ाम आप दे रहे हैं, क्योंकि दोस्तों एग्ज़ाम का लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई हो चुका है अगर हम कंपेयर करें पिछले बार जो आया था CRPF HCM का एग्ज़ाम उसके हिसाब से। तो दोस्तों टाइपिंग में भी आपको बताना चाहूँगा कि कई जो यूट्यूब पे मैं देख रहा हूँ कि टाइपिंग आपकी इजी आएगी, टाइपिंग का पैटर्न ये आएगा। दोस्तों आप ऐसा लेके बिल्कुल भी मत चलिए, क्योंकि आपने देखा होगा कि यदि आप सीजीएल की तैयारी करते हैं तो आप क्या एसएससी जीडी के सेट लगाते हैं कि नहीं या नहीं लगाते हैं। क्योंकि दोस्तों यदि हम एसएससी जीडी की तैयारी करते हैं तो हम एमटीएस का भी सेट लगाएंगे, हम सीजीएल तक के सेट लगाते हैं दोस्तों। हम तो ज़्यादा टफ से टफ जो है अपना एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं ताकि एग्ज़ाम में हमें उतना टफ ना पड़े और अच्छे से अटैम्प्ट ज़्यादा करके आएँ। उसी तरीके से दोस्तों टाइपिंग के ऊपर भी है, आप simple A to Z typing ना लिखें। अभी आपको टाइपिंग टाइपिंग का मटेरियल कहाँ से लेना है, क्या करना है, उसके बारे में दोस्तों मैं आपको पूरी जानकारी देता हूँ। यदि आप ऐसे करते हैं दोस्तों तो डेफिनेटली आपकी टाइपिंग निकल जाएगी और आपको किसी को मैसेज करने को ये नहीं बोलना पड़ेगा कि मेरे को पीडीएफ प्रोवाइड करा दीजिए कहीं से टाइपिंग के कंटेंट की। क्योंकि दोस्तों होना ये है कि किसी के पास ऐसा कोई चीज़ नहीं है कि आपको जो कंटेंट प्रोवाइड कराए उसी तरह की टाइपिंग आए। यदि दोस्तों हम बात करते हैं दो हज़ार सोलह सत्रह के एग्ज़ाम की, तो दोस्तों उसमें यह है कि मटेरियल हमें पता था, कुछ हिसाब से कंटेंट पता था कि सिंपल सी चीज़ें आती हैं और ज़्यादा टाइपिंग टफ नहीं आती है। जैसा आपको पता था कि जो सीबीटी का एग्ज़ाम है, जो अपना रिटर्न एग्ज़ाम है, पिछली बार जो एचसीएम का लिया गया था वो भी दोस्तों उतना हाई लेवल का नहीं है। दोस्तों इस बार काफ़ी सब चीज़ें चेंज हो गई हैं, इसलिए आपको क्या करना है, गूगल पे जाकर साइट सर्च करनी है, कोई भी एक टॉपिक उठाकर एम एस वर्ड में पेस्ट करना है। उसके बाद दोस्तों उस टॉपिक के अलावा भी कुछ चीज़ें उठानी जिसमें नंबर्स होंगे, अल्फ़ाबेट कैपिटल्स में होंगे, कॉमा होगा, इन्वर्टेड कॉमा होंगे। दोस्तों इस तरीके का अपना पूरा पेज बनाकर अपने पसंद से खुद से दोस्तों मेहनत करनी पड़ेगी आपको, खुद से लगना होगा, उसके बाद उसका प्रिंट आउट निकालें। जो जिस दोस्तों आप प्रिंट आउट निकालेंगे कम से कम 500 से 600 वर्ड का प्रिंट आउट निकालें, नहीं तो 550 वर्ड तो ज़रूर उसमें होने चाहिए। मतलब कि यह है कि 55 की स्पीड के हिसाब से आप उसको निकाल लें। दोस्तों ज़रूरी नहीं आपको 55 की स्पीड लेके आनी है, लेकिन फिर भी आप 550 वर्ड तो निकाल ही लें। और ये देखें कि 350 वर्ड के अंदर अंदर आपके अल्फ़ाबेट भी आने चाहिए, कॉमा भी आना चाहिए, इन्वर्टेड कॉमा भी आना चाहिए और दोस्तों नंबर्स भी आने चाहिए। दोस्तों आप कोई भी ढिलाई ना छोड़ें, किसी भी प्रकार की ये मत सोचें कि सिर्फ ए टू जेड लिखा आएगा और हम वहाँ पे टाइप करके आ जाएंगे। और दोस्तों यदि वहाँ पे कॉमा ज़्यादा आ गए या आपके नंबर ज़्यादा आ गए तो तब आप क्या करेंगे? दोस्तों ऐसा कुछ भी चीज़ें ना छोड़ें। अभी प्रिपरेशन के लिए आपके पास ऑलमोस्ट एक महीना तो है ही, और यदि आपकी नॉर्मल स्पीड अभी आ रही है तो आराम से आप पेपर कटिंग को देखकर ये प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। दोस्तों इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया, किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, किसी को कोई मैसेज करने की जरूरत नहीं है। आपको साइबर कैफ़े में जाना है या आपके घर में इंटरनेट है तो और भी अच्छी बात है, उसमें से डाटा उठाना है और एम एस वर्ड में पेस्ट करना है और अपने हिसाब से दोस्तों टाइपिंग का कंटेंट बनाना है, हार्ड से हार्ड बनाना है ताकि वहाँ जाके आपको ईजी हो सके। और दोस्तों होना यह है कि सॉफ्टवेयर में कभी भी टाइपिंग नहीं करनी है। सॉफ्टवेयर की मैं अलग से आपको लिए वीडियो बना के लाऊंगा, मैं दिखाऊंगा आपको कितना ज़्यादा फ़र्क हो जाता है सॉफ्टवेयर की टाइपिंग में। और दोस्तों यदि हम पेपर कटिंग के हार्ड कॉपी लेकर टाइपिंग करते हैं तो उससे तो यही करना है आपको, हमेशा हार्ड कॉपी निकालनी है और अपनी तरफ से कंटेंट बनाएं। एक पेज की कम से कम आप 15 20 100 बार प्रैक्टिस करें, फिर उस पेज को चेंज कर लें। और पेज में दोस्तों कंटेंट वही रखना है, अल्फ़ा न्यूमेरिक वर्ड भी रखने हैं, अपने नंबर्स भी रखने हैं, ए टू जेड भी लेटर रखने हैं, कॉमा भी रखना है और कैपिटल लेटर भी रखने हैं, सब कुछ रखना है। टफ से टफ अपनी टाइपिंग का कंटेंट रखना है। और दोस्तों एक जगह टाइपिंग नहीं करनी है, ये बात मैंने आपको पहले बताई थी। अपने दोस्त के घर जाके करना है, कहीं भी और जगह करना है, और हो सके तो अपने फैमिली मेम्बर 3-4 जनों को बिठा के टाइपिंग करनी है, क्योंकि जब कोई हमको देखता है, 3-4 जने हमारे सामने खड़े रहते हैं और हमको बोलेंगे 10 मिनट के लिए हमारी टाइपिंग की स्पीड देखो, तो थोड़ा सा आदमी नर्वस होता है अंदर से। दोस्तों मेन चीज़ यही है, नर्वस नहीं होना है टाइपिंग के दौरान जब आप जाएंगे। सबसे बड़ी चीज़ तो मैं मानता हूँ दोस्तों नर्वस होना। यदि आप नर्वस होते हैं तो आपके हाथ कांपेंगे और मिस्टेक ज़्यादा होने के चांसेस हैं। एक चीज़ और जो मैं आपको स्टार्टिंग से बताते रहता हूँ कि स्पीड पे कम ध्यान देना है और मिस्टेक्स पे दोस्तों ज़्यादा ध्यान देना है। मिस्टेक्स कम करनी है और स्पीड दोस्तों आपके खुद ब खुद बढ़ी जाएगी यदि आप मिस्टेक्स को कम करते हैं। इसके बाद दोस्तों बताना चाहूँगा कि 11 तारीख को यानी कि कल को आपके जो सारे एग्जाम थे वो सीबीटी के वो ख़त्म हो चुके हैं। लास्ट एग्जाम था हमारा 11 तारीख को दोस्तों, वो क्लियर हो चुका है। अब यह है कि नेक्स्ट वीक में आने वाले, नेक्स्ट वीक दोस्तों जो आने वाला है इसमें आपकी आंसर की को रिलीज़ कर दिया जाएगा। और दोस्तों जिसके तहत आपको लगता है कि मेरा एग्जाम में ये क्वेश्चन सही है और या ये गलत दिया गया है, तो दोस्तों 2 से 3 दिन की आपको टाइम दिया जाता है, इसमें आप अपनी अपील कर सकते हैं क्वेश्चन के लिए। लेकिन दोस्तों अब आप देख रहे हैं कितना फास्ट प्रोसेस हो रहा है, जल्दी जल्दी से एग्जाम हो रहे हैं और जल्दी जल्दी आंसर की भी रिलीज़ हो जाएगी अभी हमारी कुछ दिन बाद। यानी दोस्तों सिर्फ एक वीक का टाइम है, एक वीक में आंसर की आ जाएगी। आपको बात चल जाएगा कि कंफर्म आपके कितने आंसर आ रहे हैं, कितने आपकी जो स्कोर है वो बन रहा है 100 में से। दोस्तों भर्ती का प्रोसेस काफ़ी फास्ट चल रहा है, तो आपको बिल्कुल भी छूट नहीं करनी है, बिल्कुल भी आपको मौका नहीं छोड़ना है ये वाला, क्योंकि इतनी जल्दी प्रोसेस चल रहा है भर्ती का। दोस्तों इस साल से लास्ट से पहले ही आपके पास ज्वाइनिंग लेटर होगा अपने हाथ में, यदि आपने थोड़ी सी मेहनत कर ली।
अब दोस्तों बात करते हैं थोड़ी मेरिट के ऊपर, क्योंकि लड़के बोल रहे हैं हमारे सर पचपन नंबर आ रहे हैं, साठ नंबर आ रहे हैं। दोस्तों पर्सनली मैं बताना चाहूँगा, अगर आप C R P F S C M के अलावा कोई भी एग्ज़ाम देते हैं तो मैं आपको बोलता हूँ टाइपिंग मत करो, कोई बात नहीं, आप किसी और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करो। लेकिन दोस्तों C R P F head constable ministerial के लिए मैं बोलूँगा, जब तक आपका रिजल्ट आपके पास नहीं आ जाता, जब तक आप टाइपिंग क्लियर नहीं कर लगते, फाइनल मेरिट नहीं लग जाती दोस्तों, तब तक कोई भरोसा नहीं कि कितनी मेरिट कहाँ चल जाए। क्योंकि दोस्तों इस बार जो आपने पेपर देखा होगा, जिसने बच्चे ने पेपर दिया होगा उसको पता है कि लेवल कहाँ पहुँच चुका है, और टाइपिंग का लेवल अभी आपने टाइपिंग दी नहीं है। जिस दिन आप टाइपिंग दे के आओगे उस दिन आपको लगेगा सबसे ज़्यादा जो टफ चीज़ है वो तो टाइपिंग ही है C R P F S C M में। और हमको लग रहा था कि दोस्तों हमारे जो सी बी टी में हमने कम स्कोर किया है, तो दोस्तों डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपके चाहे पचपन नंबर आ रहे हैं, चाहे साठ नंबर आ रहे हैं, फिफ्टी फाइव सिक्सटी से यदि आपके नंबर ज़्यादा आ रहे हैं तो बढ़िया से लग कर लग कर लीजिए टाइपिंग, दिन रात टाइपिंग को दीजिए। सिर्फ मेरा ये कहना मानिए कि एक बार आप टाइपिंग क्लियर कर लीजिए और टाइपिंग क्लियर करके आप खुद देखना कि मेरिट आपकी कितनी जाती है। दोस्तों अभी से फाइनल मेरिट की टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए। आप सिर्फ बड़ा भाई होने के नाते या ऐसा सीनियर होने के नाते मेरी बात सुनिए, सिर्फ आप अच्छे से टाइपिंग क्लियर कर लिए। आपका ध्यान सिर्फ इतना होना चाहिए कि मैंने अगर टाइपिंग क्लियर कर ली तो मेरी नौकरी पक्की है। क्योंकि दोस्तों जिस दिन आप टाइपिंग देने जाएंगे और वहाँ का माहौल देखेंगे, कितने परसेंटेज पास हो रहे हैं बच्चे ये देखेंगे, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि मैं अगर टाइपिंग निकाल दूंगा तो मैं आराम से भर्ती हो सकता हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं सीआरपीएफ के अंदर हेड कांस्टेबल मिनिस्टर बनने के लिए यदि आपको टाइपिंग आप निकाल लेते हैं। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो और बताया मैंने आपको क्या क्या चीज़ें होनी है, क्योंकि मेन जो मेरे बताने का मतलब ये था टाइपिंग का मैटर आपको कैसे लेना है, किसी के पास नहीं जाना है, कहीं कोई भी मैसेज नहीं भेजना है, अपने लग के दोस्तों मेहनत करनी है। जैसे आपने देखा होगा आजकल कितना ज़्यादा कॉम्पिटिशन हो गया हर चीज़ में, उसी तरीके से दोस्तों ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि ए से जेड नंबर आएगा और मैं लिख के आ जाऊँगा और मैं पास हो जाऊँगा। दोस्तों मेहनत करनी है अच्छे से ताकि आपको ये जॉब मिल सके। बहुत ही अच्छी जॉब प्रोफाइल है। सैलरी की वीडियो मैंने पहले बना के आपके लिए पोस्ट करी है, कितनी अच्छी सैलरी आपका वेट कर रही है। तो दोस्तों थोड़ी मेहनत तो आपको करनी जरूर है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पर आपको मिल सके। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।